चाय के बारे में एक जानकरी देखुम है चाय जो है ना आपके देश का उत्पादन नहीं है पहली बात जानकरी के लिए खता अंग्रेज आये थे जब इस देश में तो चाय का पौधा साथ ने लाए थे और उन्होंने भारत में कुछ ऐसे इस्थान है जो अंग्रेजों के अनकूल जहां ठंड जादा पड़ती है उन इस्थानों पर पहाडियों पर चाय के पौधे लगवा दिये तो उसमें से चाय हुने लगी अंग्रेज अपने साथ चाय लेकर आई थे भारत में चाय कभी हुई नहीं सत्रे सो पचास के पहले इस देश में एक भी चाय का कहीं नामों निशान नहीं था ब्रिटिश अरस आए इस इंडिया कमपणी लेकर तो उन्होंने चाय के बगान लगाए उन्हेंने अपने लिए लगाएं, क्यों लगाएं, चाय एक मेडिसिन है, इस बात को ध्यान से सुनें, चाय एक मेडिसिन है, लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है, सिर्फ उन लोगों के लिए जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है, चाय मे आगे बढ़ते हैं चाय उन सब के लिए जिनको blood pressure कम रहता है अमरूत है medicine है low BP वालों के लिए लेकिन चाय उन सब के लिए जहर है जिनको BP high रहता है या normal रहता है अब अंग्रेजों की एक समस्या है आज भी है वो हजारों साल से सबी अंग्रेजों का BP low है सिर्फ अंग्रेजों का ही नहीं अमरीकियों का भी Canadian लोगों का French लोगों का German लोगों का Swedish लोगों का Danish लोगों का सब का BP low कारण क्या है बहुत ठंडे इलाके में रहते बहुत ठंडे इलाके में रहते उनकी ठंड का तो हम सोच नहीं सकते हैं अभी एक बात पूरी हो जाए तो अंग्रेज और अंग्रेजों के आसपास के सारे देश दुनिया के इस हिस्से में रहते हैं जहां ठंड बहुत है साल में छे महीने सूरज में इतनी ठंड है और आप अगर उनके या टेंपरेचर रे माइनस 40 रणाधमक रूप से 0 से भी नीचे 40 डिगरी, 0 से भी नीचे 30 डिगरी, 20 डिगरी, 22 डिगरी, 25 डिगरी, 15 डिगरी ये टेंपरेचर उनकी आद 6 महीने रहता है तो पूरज निकलता नहीं, 6 महीने धुन्द ही धुन्द रहती है आसमान में ये इनकी सबसे बड़ी अग्रेजों की और अग्रेजों के आसपास के देशों जादा थंडे इलाके में कोई भी रहेगा उसका बीपी लो हो जाएगा आप भी करके देख लें मैंने किया, एek बार मैंने ये एकस्परिमेंट अपने ऊपर किया, बर्फ मगाया मैंने, वो बर्फ की सिल्ली आती है, वो मगाई और चारो तरफ सिल्ली लगा के अंदर में लेट गए लेटने से पहले मैंने मेरा बी-पी चेक कर लिया और लेट गया, तीन मिनट के बाद ही मेरा बी-पी लो होना शुरू हो गया तीन मिनट से छे मिनट में इतना लो हो गया कि मेरी दम निकल जाए ऐसी आलत हो गई आठ दस मिनट में ही मुझे बरफ से बाहर आना पड़ा फिर बी-पी चेक किया मैं कलपना नहीं कर सकता इतना लो था इतना लो था फिर मेरे समझ में आ गया कि मेरे से ज़्यादा बिचारे तो अंग्रेज है जो बरफ की सिल्वियों में छे महीने रहते है चारो तरफ बरफ रहती है छट पे बरफ रहती है सड़क पे बरफ रहती है इधर बरफ रहती है उदर बरफ रहती है इतनी बरफ होती है कि गाड़ियां बरफ में दप जाती है फिर उनको special अभ्यान चलाना पड़ता है बरफ को तोड़ने का सारी सरकारों का बड़ा बजट तो बरफ तोड़ने में खर्च होता है कनाड़ा अमेरिका तो वो लोग सच में बरफ में जादा रहते हैं ठंड बहुत है ब्लेट प्रेशर बहुत लो होता है अब तुरंत ब्लड को इस्टीमूलेंट चाहिए अगर बीपी लो हो गया इतनी ठंड बढ़ गई इस्टीमूलेंट चाहिए तुरंत बीपी बढ़ाने के लिए तो चाए उसमें सबसे अच्छी है दूसरे नमबर पे काफी तो चाए और काफी उन सब के लिए बहुत अच्छी है जो ठंड वाले इलाके में रहते हैं और भारत के ऐसे कई इलाके हैं जहां बहुत ठंड पड़ती है अगर मैं जम्मू कश्मीर में जाकर ये व्याक्यान दूगा तो लोगों से कहूँगा चाए पियो काफी भी पियो क्योंकि उनके लिए वो मेडिसन है आपको अगर मैं लेक्चर करूँगा तो आपको बोलूँगा आप मत पियो क्योंकि आप इतने बरफ वाले इलाके में नहीं रहते हैं आपके हाँ थोड़ी थंडी है वो भी साल में 10-15 दिन की है वो 10-15 दिन तब होते हैं जब कोहरा बहुत पढ़ता है हाथ पर आपके गल्ले लगते हैं टेंपरेचर माइनस जीरो या जीरो के नीचे आजाता है तब आपके हाँ शायद 2-4 दिन 5 दिन ऐसे आते हैं कि आप चाय पीलो कॉप चीलो क्योंकि उससे में बीपी बहुत लोग है लेकिन पूरे साल चाय पीना है और एंपरी टाइम इस टी टाइम ये सबसे खतरना है सुबह उठते ही चाय पीना कई लोग तो कहते हैं चाय नहीं पियेंगे तब तो पौटी भी नहीं कर सकते ये तो बहुत खतरना है ये तो बहुत खतरना है इसलिए उठते ही चाय पीने का अगर आपकी आद़ है तो इसको बदलिए नहीं तो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ अगर लोग बीपी आपको नहीं है और blood pressure normal है, चाय पीना आप जारी रखते हैं, दीरे दीरे high होना शुरूँ हो, और वो high होते होते फिर आपको गोलियों तक लेके जाएगा, फिर डॉक्टर कहेगा बीपी लो करने के लिए गोलियां खाओ, और जिंदगी बर चाय भी पी हो, जिंदगी बर गोलियां भी खाओ तो डॉक्टर ये नहीं कहेगा आपी चाय छोड़ दो, वो कहेगा गोलियां खाओ, क्योंकि गोलियां भी केंगी तो उसको भी commission मिलने वाले हैं, तो आप या तो decide कर लो कि जिंदगी बर blood pressure की गोलियां खाके जिंदा रहना है, तो चाय पीते रहिए, और अगर जो नहीं ख normal acidity से भी बहुत नीचे रहता है, माने उनका जो blood है उसकी acidity अगर हम नापे है, यूरोप और अमेरिका के लोगों की, और हमारे blood की acidity नापे दोनों में अंतर है, अगर हम pH scale को जानते हैं, तो हमारा blood जो है ना, वो 7.5 के आसपास, 7.4, 7.3, कभी-कभी 7.2, कभी 6.8 तक च चला जाता है acidity में, लेकिन यूरोप और अमेरिका में तो प्लस 8 और 8 के आगे रहता है, तो उनका blood जो है न, थोड़ा सा alkaline है, यूरोटियन दो होगा, और चाय acidic है, तो alkaline blood को थोड़ा acidic करने में चाय उनको मदद करती, इसलिए उनके लिए हमारा blood पहले से ही थोड़ा acidic है, और पेट भी हमारा acidic है, और हम चाय पी के और जादा acidic उसको बनाते हैं, और जादा हम लिए बनाते हैं, तो जीवन का सरवनाश करते हैं, इसलिए चाय आपके लिए नहीं है, और मैं एक आखरी जानकरी आपको दे दूँ, बगवान ने जो चीज़ें आपके इतना लगता है, वो सब 20 किलो मीटर के दाइरे में होता है, आप पट्याला को केंदर बनाकर 20 किलो मीटर का एक circumference बनादी है, आपकी जरूरत की हर चीज़ वहां होती है, वो आपके लिए सबसे अच्छी है, और हजारों मील दूर, नील-गरी की पहाड़ियों में जो चाय कुर्ग एरिया में काफी की बहुत जरूरत है क्योंकि लो बीपी है, तो वहां काफी होती है, अप्याला और आसपास में काफी का कितना भी प्लांटेशन करेंगे होगी नहीं, क्योंकि काफी की हमें जरूरत नहीं है, ये तो गरबड़ी क्या हो गई, कि ट्रांसपोर्टे वो हे सिर्फ दयों को जरा। औब्जर्व करें, वो चाहे पीते हैं क्या, मैंने बहुत पिलाके देखा हैं, नहीं पिते हैं, कोई पकशी .. कोई पकशी काफी नहीं पूता, मेरे घर का पाल्टू कुटा भी नहीं पुता , वो भी मोई इधर-उधर कर देता चाहे रख़तो इधर-उधर करेगा दूद रखतो फढ़ सकीज़ा एक मिनट नहीं लगता बिल्ली को पिलाकर देखा कुट्भी को पिलाकर देखा वो भी नहीं पीते उनको भी इतना सेंस है हम तो इतने सेंसलेस हो गए अपने को समझते तो बहुत खोश्यार है कि हम बहुत इंटिलिजन प्राप्लम हमारी इंटिलिजन्सी की नहीं है सेंसलेस हो जाए तो आप थोड़े सेंस में वापस आए चाय कॉफी छोड़िए फिर आप बोलेंगी कैसे छूटेगा स्वामी जी का एक सूत्र बता समुख चाय छोड़ देगा स्वामी जी कहते हैं चाय पीकर जो नुकसान आपने किया है उसकी भरपाई भी हो जाएगी और चाय भी छूट जाएगी चाय पीकर आपने किया-किया आपके ब्लड को ऐसे डिक बना लिया अमली ये बना लिया अब इसको बापस आपको चारी ये बनाना पड़ेगा तो सबसे अच्छी चीज है अरजुन चाल का पाउडर उसका काढ़ा बना के पीजिए चाय जिनको छोड़ देगे भराएग वाले को सित्कार कजे करें अच्छा चाल का मोड़ दे रहे हो बहुत अच्छा आप जो है जो चाय छोड़ना चाहते हैं और जिनों ने चाय पीकर नुकसान कर लिया अपने शरीर का वो नुकसान फिर ठीक करना चाहते हैं उसके लिए सबसे अच्छी आयरुवेदिक दवा है अरजुन चाल का पाउडर मिलता है उसको काड़ा बनाना आप सब जानते है पानी में डाल के उबाल दीजे थोड़ा उसमें चाहे तो शक्कर मिला दीजे गुड मिला दीजे बहुत अच्छा तेजार लता है टेस्ट उसका चाय का ही जैसा है और रंग भी चाय के जैसा है उसमें दूद भी डाल सकते है गोड़िया चीनी जो भी डाल के और उसको पी लीजे लगाता है पंद्रह पीस दिन आपने पी लिया तो मैं आपको 99% गारेंटी देता हूँ चाय छूट जाएगी और चाय पीकर जितना नुकसान आपने कर लिया वो सारा नुकसान उससे कबर हो जाएगा आपके बलड में एसिडिटी कम कर देगा और आपके बलड को एलकलाइन कर देगा और मज़े की बात ये है कि blood की acidity बढ़ते ही cholesterol, triglycerides ये सब बढ़ने लगते हैं और blood की acidity गढटते ही cholesterol और triglycerides सब गढ़ने लगते हैं माने heart attack से बचना है तो भी अरजुन की छाल ही चाहिए हैं तो चाए का सबसे अच्छा विकल्प है और एक अच्छा विकल्ब है, अरजुन की चाल बहुत छारी है, अलकलाईने, ऐसी कोई भी चीज जो अलकलाईन है, वो आप पीना शुरू कर दीजे चाई के विकल्ब करोगा, जैसे जीरा है ना जीरा, बहुत अलकलाईन, जीरे का काड़ा बनाई है, जीरे का काड़ा कैसे जीरा पानी में डालिये, उबालिये, थोड़ा गुड मिला दीजे, और थोड़ा उसमें पुदीने का, पत्ते का, चट्नी मिला दीजे, ये बहुत अलकलाईन हो जाता, फिर इसको पी लिखे चाई की तरह से, ऐसे ही आपके घर में अजवाईन है, अजवाईन, बहुत अल अलकलाईन है, बहुत चारी है, अलकलाईन का काड़ा बना दीजे, गुड़ मिला के और धीरा भी डाल सकते हैं, बनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, दोनों अलकलाईन है, उनकी चट्नी डाल दीजे, बहुत अच्छा तयार होगा, तो ऐसे बीसी ओ तरह के काड़ी है, एक ह तो सभी अलकलाईन चीजें हैं उसमें, चुन चुन कर उनकी अलकलाईन चीजें उसमें रखी हैं, वो दिव्य पे चाएगा बहुत अच्छा विकल्प है, तो विकल्प है, अच्छा विकल्प है, तो फिर जहर क्यों खाना, और अगर रिष्टेदार आते हैं, रिलेटिव साथे हैं, तो उनको आप कहते हैं, अतिथी तो देवता है, तो देवताओं को जहर तो नहीं पिला सकते हैं, देवताओं को तो अम्रदी पिला सकते हैं, राक्षसों को जहर पिला सकते हैं, तो आप देखिए आपकी अतिथी राक्षस हैं कि देवता हैं, अगर आप बांते है कि वो राक्षस हैं खूब चाहिए खूब कॉफी पिला ये जल्दी मार डालिए उनको और अगर आप बादे हैं कि नहीं वो देवता है तो बिल्कुल चाहिए बिल्कुल कॉफी मत दीजिए धित्व पेह दीजिए और जुटी चाल का पाउडर दीजिए जिन्दा रखिए उ कंपूल दर्श निरोगी और स्वास्ति